इस वक्त एक बड़ी ख़बर रिशुकुमार शुकला को सीब्याई के नए डिरेक्टर के जमेदारी एक बड़ी जमेदारी शुकुमार शुक्ला को मिली है आपको बता दें 1983 बेज के IPS अधिकारी है रिशी कुमार शुकला जिनको अब CBI का नया डिरेक्टर बनाया गया है तो बड़ी खाबर इस वक्त की रिशी कुमार शुकला को CBI का नया डिरेक्टर बना दिया गया इंद्रसेन हमारे समधाता इस खबर पर जोड़ें फॉन लाइन पर इंद्रसेन आखिरकार CBI को नया डिरेक्टर मिली गया रिशी कुमार शुकला के रूप में क्या कुछ और जानकारी बिल्कुल शंकर देखे रिशी कुमार शुकला जो है एक दूसरे को पर भरष्टाचार के आरोप लगाये थे और यह पूरा मामला जोहस सुप्रीम कोर्ट में भी चला और उसके बाद दोनों को भी हटा दिया गया था और दस जन्वेदी से जो पत था वो खाली पड़ा हुआ था और आज जो रिशी कुमार शुकला है उनके रूप में CBI को जो नया डारेक्टर है वो मिल गया है काफी तेज तरदार IPS आफिसर माने जाते हैं और MP के यह DGP भी रह चुके हैं साथी सूत्रों के माने तो BJP के काफी करीब हैं शायद इसी की चलते जो प्रदान मंतरी नरेंद मोधी की जो स्लेक्ट कमेटी थी उन्होंने इनको जो CBI का डारेक्टर है वो बनाया है पिछले 10 जन्वरी से यह पूरापत खाली पड़ा हुआ था काफी तेज तरदार IPS माने जाते हैं रिशी कुमार शुकला 1983 बैच के IPS ऑफिसर है शंकर तो 10 जन्वरी से जिससे पूरापत खाली पड़ा था क्योंकि राकेश स्थाना और आलोग वर्मा की बीच में जो आप से जंग चुड़ी हुई थी उसको लेकर लगातार कई बार प्रदान मंतरी आवास पर बैठक भी हुई थी लेकिन बात नहीं बन पाई थी और तक्रीबें चार से पांच नाम थे जो इस रेश में आगे चल रहे थे लेकिन आखिरकार जो आखरी मोहर लगी है वो रिशी कुमार शुकला के नाम पर लगी है लेकिन इंदर सेन एक चीज आप से समझना चाहेंगे क्योंकि अब क्या लगता है आपको एक चुनोती तो होगी रिशी कुमार शुकला के सामने क्योंकि ऐसे वक्त में उन्होंने पदभार ग्रहन किया है डिरेक्टर बने हैं सीवी आई को लेकर तमाम तरहिके के चीजें सामने निकल कर आई राकेश अस्ताना और पहले जिस तरीके से सीवी आई पर सवाल उठते रहे हैं और ऐसे वक्त में अब नए डिरेक्टर के पद को समालना और आने वाले वक्त में क्या आपको लगता है कि जो छवी सीवी आई की इस वक्त पूरे देश में बनी भी थी और उसके बाद जो सवाल उठे उसके बाद जो इस्तितिया बनी खासतोर पर ये कहा गया कि सरकार के दबाव में ऐसी संस्थाएं काम कर रही है तो उस चवी को भी क्या लगता है आपको एक बड़ी चुनोती रहेगी दूर करना रिशु कुमार शुकला की सामने बिलकुन निश्यत रूप शशंगत जस तरह से जो सीबियाई है देश की सरवोच जाज एजनसी मानी जाती है और कही जाती है तो निश्यत रूप से जस तरह से पूरा आपसी घामासान मचा हुआ था उसके अंदर आलोग वर्मा और राकेश अस्थानों को लेकर जस तरह से झो를 भूरति हूए थी सबस्क्राइब का जुआज थे सैंक आई। रिशी कुमार शुकुला के लिए होगी क्योंकि जिस तरह की इमेज CBI की है और देश की सबसे बड़ी सर्वोच जाच एजनसी कहा जाता है और पिछले अगर हम बीते कुछ दिनों की बात करें तो लगातार CBI के उपर सवाल उठते रहे हैं विपक्ष ने भी केंद सरकार के पर हमला बोला था और एक कहा था कि CBI जो केंद सरकार के इशारों पर काम करती है तो निशीत रूप से कहीं न कहीं जिस तरह से CBI की जो इमेज है पिछले कुछ दिनों में डाउन होई है तो निशीत रूप से रिशी कुमार शुकला के लिए एक चुनोती जरूर है कि इस चीजों को जो हाल फिलाल में बिगडी हैं उनको किस तरह से वो सही करेंगे बीजेबी का इनको करीबी कहा जाता है 1983 बैच के तेज तर्रार IPS ऑफिसर है MP के और अब इनको नया डारेक्टर बनाया गया है तो शंकर कुल मिलाकर रिशी कुमार शुकला के लिए ये पद भार इतना आसान नहीं होगा निशीत रुप से एक बड़ी चुनौती जरूर है इनके लिए शुक्रिया इंद्रसीन आपका इस तमाम जानकारी के लिए गोकाल गुपता वारे साथ इस वक्त जोड़ने फॉन लाइन पर गुपता एक सवाल आप से की रिशी कुमार शुकला को स डिरेक्टर बना दिया गया और ऐसे वक्त में उन्होंने पद्भार समाला जब सीबी आई को लेकर तमाम तरीके की चीज़ें कही जा रही थी और कहा ये भी जा रहा था कि सरकार के दवाव में ऐसी सस्ताइब काम कर रही है प्षिकुमार शुकला को जिस तरीके से सीवी डारेक्टर बनाया गया है तो एक बड़ी हर्श की बात है क्योंकि मद्यपरदेश के अडर से रिशी कुमार शुकला चुनकर आते हैं जिस तरीके से चुनाव सांती पूर्ण तरीके से निप्ताया गया विधान सवा चुनाव मद्यपरदेश का तो ये भी एक बड़ी सफलता के रूप में रिशी कुमार शुक्रा के लिए गिनी जा सकती है तो उपकरत किया गया है निशी कुमार शुक्रा को अब चार दिन के अंदर ही उपकरत कर दिया गया और सी बी आई डिरेक्टर बना दिया गया है तो एक निशी कुमार शुक्रा के अगर उनके कारिकाल की बात करें गुपाल तो किस तरीके के आफसर है और क्योंकि एक बड़ी जिमेदारी अब उने दी गई है और जैसा कि हमने पहले कहा कि ऐसे वक्त पों उनको जिमेदारी दी गई जब सी बी आई पर तमाम सवाल खड़े होते रहे हैं तो क्या उनका बेक्डाउंट था और किस तरीके कि उनकी प्रशास्निक सेवाओं में खासतोर पर योगदान रहा है उनका गोपाल आपको आवाज मिल रहे हैं हमारी चलिए शुक्रिया गोपाल अमार साथ जूनने के लिए तो रिशी कुमार शुक्ला को सी बी आई का नया डारेक्टर बना दिया गया है क्योंकि लगातार पिछले कई दिनों से यह खबर आ रही थी कि अगला जो सी बी आई का डारेक्टर कौन होगा और आखिरकार रिशी कुमार शुक्ला के नाम पर अन्ती मोहर लगी है अब वो सी बी आई के नरीडी डाटर बने है उन्हें सो तिरासी बैच के वरिष्ठ आईप्यस अधिकारी है रिशी कुमार शुक्ला तेज तर रार अबसर अपने आप में माने चाहते है